Hey everyone, my name is Gaurav, welcome to ScoreShala. ScoreShala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि आप सबको पता है, हम चैप्टर नंबर 1 सेट के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि सेट क्या होता है। और बेसिकली हमने types of sets के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और types of sets के अंदर हम पहले भी देख चुके हैं और अब हम और आगे देखने वाले हैं यहाँ पर। तो देखिए, आज हम यहाँ पे आपके पास एम्प्टी सेट के बारे में देखेंगे कि सेट के अंदर हम एम्प्टी सेट किसे बोलते हैं, finite infinite set क्या होता है एंड equal sets क्या होता है, इन सारी चीजों के बारे में बहुत ही अच्छे ढंग से डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? तो फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे एम्प्टी सेट के बारे में कि एम्प्टी सेट किसे बोलते हैं। देखिए, ऐसा सेट के बारे में बोल रहे हैं जिसके अंदर कोई भी एलिमेंट ना हो या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट ना हो या कोई भी नंबर ना हो, उस सेट को हम क्या बोलते हैं, आपके पास एम्प्टी सेट बोलते हैं। देखिए डेफिनेशन क्या बोलती है, a set which does not contain any element is called the empty set. Empty set बोलेंगे पहली चीज तो। इसके साथ साथ हम उसे नल सेट भी बोल सकते हैं या फिर इसे व्हाइट सेट भी बोल सकते हैं। तो बेसिकली ये तीन नाम है इसके अलग अलग, लेकिन बेसिकली हम हमेशा एम्प्टी सेट या नल सेट से हम इसे डिफाइन करते हैं कि ये नल सेट है या फिर एम्प्टी सेट है। अब इसे रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, जैसे मैं बोलता हूं एस हमारे पास एक सेट है जिसके अंदर कोई एलिमेंट नहीं है, बस इस तरह से मैंने छोड़ दिया यहां पर, तो ये मेरे पास क्या कहलाएगा, एक एम्प्टी सेट कहलाएगा इस तरह से। Then आप बोल रहे हैं कि यदि सर इस तरह से लिख दिया जाए तो क्या ये भी एम्प्टी सेट होगा? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर आपने जीरो से फिल कर दिया है इसे, तो ये एम्प्टी सेट नहीं कहलाएगा। जीरो भी हमारे पास एक नंबर है, उसका भी एक सेट होता है, तो बेसिकली ये आपके पास सेट नहीं कहलाएगा। तो एम्प्टी सेट किसे बोलेंगे? एम्प्टी सेट वो सेट होता है जिसके अंदर आपके पास कोई भी कंटेंट नहीं होता है, राइट। एम्प्टी सेट ऐसा सेट है जिसके अंदर कोई भी कंटेंट नहीं होता है, राइट, इसे हम बोलते हैं। जस्ट लाइक एक और एग्जांपल बताता हूं मैं यहां पे कि एस एक हमारा ऐसा सेट है जिसके अंदर एक्स कॉलन मैंने यहां पे लिखा है और ये जो एक्स की वैल्यू है वो आपके पास ग्रेटर देन है, आपके पास एक्स एंड लेस देन है 2, लेकिन इसके अंदर आपके पास क्या आएगा, इंटीजर नंबर आना चाहिए। यस, क्या आना चाहिए यहां पर, इंटीजर नंबर्स आपके पास होने चाहिए। तो अब आप बोलेंगे कि सर 1 और 2 के बीच में तो कोई इंटीजर नंबर नहीं है। यस, 1 एंड 2 के बीच में कोई भी इंटीजर नंबर नहीं है, तो हम इसका क्या यहां पर सेट बनाए? यस, इसका क्या सेट बनेगा? तो जब इसका कोई भी सेट नहीं बन सकता, कुछ भी नहीं बन सकता, तो इसका मतलब क्या हो गया, हम इसे क्या लिखेंगे, it's a empty set. इसे हम ब्लैंक ऑफ द यहां से दिखाएंगे। यस, इसे कैसे दिखाएंगे, इस तरह से ब्लैंक से दिखाएंगे। क्लियर समझ में आया यहाँ पर? तो एम्प्टी सेट क्या होता है, जब भी हम किसी सेट के अंदर कोई भी डेटा नहीं रखते हैं, किसी भी तरीके का डेटा नहीं रखते, तो वो हमारे पास क्या कहलाएगा, एम्प्टी सेट कहलाएगा। ये आपके पास क्या है, ये आपके पास दिखाने का तरीका है एम्प्टी सेट को और भी तरीके से कि यदि आप इसके अंदर कोई वैल्यू रख रहे हैं और उस वैल्यू की कोई भी वैल्यू उसके अंदर हम नहीं रख सकते, तो वो हमारा एम्प्टी सेट कहलाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पर finite एंड infinite set, कि finite set किसे कहेंगे और infinite set किसे कहेंगे। देखिए, ऐसा सेट जिसके अंदर आपके जो एलिमेंट आ रहे हैं वो finite नंबर है, that is a finite set.
और ऐसा सेट जिसके अंदर एलिमेंट हमारे पास Infinite टाइम तक चलते जा रहे हैं, वो हमारे पास क्या कहलाएगा, Infinite सेट कहलाएगा। चलिए देखिए इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। देखिए क्या लिखा है, a set is which is empty और the constant of well as the defined number is the element called of the finite, otherwise is set of called the infinite. चलिए देखिए यहां पर बात करते हैं किस तरह से। देखिए मैं बोलता हूं एक आपको ऐसा सेट बनाना है जिसके अंदर वन टू फाइव नंबर होने चाहिए, वन टू फाइव तक के नंबर होने चाहिए, वो भी इंटीजर नंबर। चलिए वन टू फाइव नंबर लेते हैं तो वन आएगा, टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर फोर एंड then five आपके पास आ जाएगा। ये आपके पास सेट बनेगा, राइट, जिसके अंदर क्या है वन टू फाइव नंबर आपके पास है और ये आपके पास एक सेट बन चुका है। और इस सेट के जो एलिमेंट है वो आपके पास क्या है, फिक्स है, वन टू फाइव है, वन टू फाइव हो गया। इसके अलावा एक और बात करते हैं यहाँ पर, जैसे मैंने बोला यहाँ पर कि वीक के नेम बोलिए, तो वीक के नेम आपने बोला कि यहाँ पर मंडे, फिर उसके बाद ट्यूसडे, फिर उसके बाद हो गया वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे और आपके पास हो गया यहाँ पर संडे। ये आपके पास क्या हो गया, एक Finite सेट, क्योंकि इसके अंदर जो आने वाले एलिमेंट हैं, इसके अंदर आने वाले एलिमेंट है वो क्या है, फिक्स है, इससे ज्यादा नहीं आ सकते। वन टू फाइव तक के लिए मैंने बोला तो वन टू फाइव तक फिक्स हो गया। तो ये हमारे पास कैसे हो गए, Finite सेट हो गए। लेकिन, लेकिन ध्यान रखिए यहां पर यदि यही एलिमेंट Infinite नंबर तक टाइम तक चले जाएं तो वो हमारे पास क्या कहलाएगा, Infinite सेट कहलाएगा। देखिए कैसे बोलेंगे, तो S is equal to मैंने बोला यहां पर कि आप यहां पे क्या कर रहे हैं, पॉजिटिव नंबर के इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर को ले रहे हैं। किसको ले रहे हैं, पॉजिटिव इंटीजर को ले रहे हैं, तो आप उनका सेट बनाइए। तो पॉजिटिव इंटीजर क्या होते हैं यहां पर, पॉजिटिव इंटीजर वन टू थ्री, फिर आ गया फोर, फिर आ गया फाइव एंड एंड सो ऑन तक। ये तो खत्म ही नहीं हो रहा है, ये तो खत्म ही नहीं होगा, Infinite टाइम तक चलता रहेगा पॉजिटिव इंटीजर। तो, तो ये हमारे पास जो सेट होगा वो हमारे पास कौन सा कहलाएगा, Infinite सेट कहलाएगा, क्योंकि इसके अंदर एलिमेंट आपके पास फिनिश नहीं होते, तो आप Infinite सेट से दिखाते हैं, then dot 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 लगा के छोड़ दिया, राइट। लेकिन किसी ने आपको इस तरह से सेट दिया, चलिए मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं यहाँ पर, वन लगाया, टू लगाया, थ्री लगाया, फोर लगा के फाइव लगा दिया and dot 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 लगा के यहां पर फिफ्टी दे दिया। तो अब जरा सोचिए ये Finite सेट होगा या Infinite सेट होगा? जल्दी से कमेंट में आपको बताना है यहाँ पर, यस, कि मैंने जो बोला है वो सही है या नहीं, ठीक है। देखिए मेरा क्या मानना है इसके अंदर कि ये जो सेट हमारे पास आया है, यस, ये जो सेट हमारे पास आया है, ये सेट कैसा है हमारे पास, ये एक Finite सेट। अब ये Finite सेट क्यों है? क्योंकि देखिए इसके अंदर, यस, इसके अंदर आप देखेंगे तो इसके अंदर ये जो वैल्यू है वो एंड वैल्यू यहां पर दे दी गई है। जब हमारे पास एक कोई भी एंड वैल्यू ना मिले तो तब तक हम उसे क्या बोलेंगे, यहां पर Infinite सेट तक बोलेंगे। यदि हमें कोई एंड वैल्यू दे दी, डॉट डॉट करते हुए यहां पर एंड वैल्यू दे दी, तो इसका मतलब क्या हो गया, वो हमारे पास Finite सेट हो गया, राइट। अब ये डॉट डॉट करने का मतलब क्या हुआ? डॉट डॉट करने का मतलब ये हुआ कि इसके बीच में इतने सारे नंबर्स हैं कि वो ये अभी नहीं लिख सकता, वो ये यहां पर नहीं लिख सकता, पेज छोटा पड़ जाएगा यहां पर बेचारे का। तो इस वजह से उन्होंने क्या किया, डॉट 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 से रिप्रेजेंट कर दिया कि भाई इसके अंदर नंबर है कुछ, यस, इसके अंदर क्या है, कुछ नंबर है, तो ये आपको इस तरह से रिप्रेजेंट कर दिया। क्लियर समझ में आ रहा है यहाँ पर? ओके, तो ये आपके पास Finite set थे और ये आपके पास क्या है, Infinite set होता है। तो बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये देखिए ये आपके पास Finite set है, ये भी आपके पास क्या है, Finite set है, ये आपके पास क्या है, Infinite set है, और ये भी आपका क्या है, Finite set है। ये चीज का आपको ध्यान रखना है। क्लियर समझ आया यहाँ पर? ओके, चले नेक्स्ट यहाँ पर। तो नेक्स्ट अब आपके पास है Equal सेट। अब देखिए Equal सेट किसे बोलते हैं, ऐसे दो सेट के बीच में आप कंपैरिजन कर रहे हैं जिन दोनों सेट के एलिमेंट आपके पास सेम हो। एलिमेंट की काउंटिंग नहीं बोल रहा मैं यहाँ पे, एलिमेंट्स के एलिमेंट्स की बात कर रहा हूं सारे, तो वो आपके पास क्या कहलाते हैं, यहाँ पर आपके पास Equal sets कहलाते हैं। देखिए क्या बोल रहे हैं, the two sets A and B are said to be equal if they have exactly the same element. Yes, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। मैंने क्या बोला है, सेम एलिमेंट के बारे में बात की गई है यहां पर। यस, यदि वो सेम एलिमेंट है तो अब हम उसे क्या बोलेंगे यहां पर, Equal सेट बोलेंगे। We write A equal to B, otherwise, otherwise the set are said to be unequal. We write A not equal to B. Just like देखिए यहां पर बात करता हूं मैं यहां पर कि A equal to आपके सेट है जिसके अंदर 1 2 3 एंड 4 आपके पास दिया हुआ है। एक B लेता हूं मैं यहां पर जिसके अंदर मैं क्या ले रहा हूं, 4 ले रहा हूं, 2 ले रहा हूं, 3 ले रहा हूं और 1 ले रहा हूं। यस, एक सेट और बनाता हूं मैं यहां पर, किस नाम से, C नाम से, जिसके अंदर मैंने क्या किया यहां पर 3 लिया, फिर उसके बाद 1 लिया, फिर यहाँ पर 4 लिया और 1 ले लिया, सॉरी 1, हाँ चलो 1 डाल देते हैं यहाँ पर, ये ले लिया, राइट। अब देखिए तीनों के अंदर जो आपके पास टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात की जाए सेम है, लेकिन ये Equal sets कब कहलाएंगे, जब उनके एलिमेंट के अंदर जो पड़े हैं वैल्यू, मतलब एलिमेंट की जो वैल्यू है वो आपके पास यहां पर सेम हो रही हो तभी हम बोलेंगे। तो देखिए इसके अंदर क्या पड़ा है, 1 2 3 4 पड़ा है। इसके अंदर भी देखें तो 1 पड़ा है, 2 पड़ा है, 3 है, 4 है, मतलब 1 2 3 4 1 2 3 4 दोनों में है। तो इस वजह से हम क्या बोलेंगे, A is equal to B। Yes, यहां पे क्या बोला जाएगा, A is equal to B बोला जा सकता है। लेकिन जब हम इन दोनों में कंपैरिजन करें तो इन दोनों के कंपैरिजन में देखिए यहां पर डबल वन पड़ा है, यहां पर सिंगल वन है, तो ये आपके पास क्या बोलेंगे, A is does not equal to B, A is does not equal to B, because, because देखिए जरा यहां पे देखिए, because मैं क्या बोलूंगा कि आपके पास जो 2 है, 2 is belongs to B, 2 is belongs to B, but 2 is does not belong to a C। 2 जो है वो C से बिलोंग नहीं करता है, इस वजह से आप यहां पर बोल सकते हैं कि ये दोनों आपके पास इक्वल नहीं होंगे। क्लियर समझ में आया यहाँ पर? तो ये कहानी रहती है Equal सेट की और अनइक्वल sets. क्लियर? तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने क्या क्या सीखा कि आपके पास Equal सेट क्या होते हैं, अनइक्वल sets क्या होते हैं, एम्प्टी सेट किसे बोलते हैं, इन सारी चीजों के बारे में देखा। अब एक क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर और जरा इसको और अच्छे ढंग से समझते हैं। चलिए लिखा है find the pair of the equal sets if any.
गिवन एंड रीजन मतलब आपको देना है, है तो आपको रीजन भी देना है। चलिए ए आपके पास दे रखा है जीरो, ए के सेट में क्या है, जीरो है। बी का सेट आपको बनाना पड़ेगा। चलिए बी का सेट बना लेते हैं यहाँ पर। बी का आपके पास बोला गया है यहाँ पर, क्लियर। तो देखिए बी आपके पास क्या है, एक्स की कौन सी वैल्यू है जो आपके पास ग्रेटर देन फिफ्टीन भी हो सकती है और लेस देन फाइव भी हो सकती है, कुछ भी नहीं है, तो वो हमारे पास क्या कहलाएगा, एम्प्टी सेट कहलाएगा। अच्छा देखिए एम्प्टी सेट को लिखने का तरीका एक और तरीका होता है, मैं आपको बता देता हूं। बी इज इक्वल टू हम इसे इस तरह से दिखाते हैं फाइव से भी, तो ये हमारे पास बी हो गया। अब ए की बात करें तो ए आपके पास क्या है यहाँ पर जीरो से है, ए आपके पास क्या है, जीरो है। अच्छा सी के अंदर बोला है कि एक्स की जो वैल्यू है x minus five equal to zero के इक्वल है, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई यहाँ पर, फाइव हो चुकी है यहाँ पर। सी इज इक्वल टू क्या लिखेंगे यहाँ पर, एक सेट है जिसके अंदर वैल्यू क्या है, फाइव है, क्योंकि देखिए ये जो माइनस फाइव है वो इधर आएगा तो प्लस फाइव बन जाएगा, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, फाइव हो गया। X is equal to five ही वो इसको रखने के लिए बोल रहा है। इन्होंने बोला है कि x square is equal to twenty five, x square is equal to twenty five आपको बोला डी, तो d is equal to x square twenty five कितना हो सकता है, फाइव हो सकता है और माइनस का फाइव हो सकता है, ये दो हो सकते हैं। यस, क्या लिखेंगे यहाँ पर, माइनस फाइव और फाइव आप बोलेंगे। क्यों बोलेंगे मैं आपको रीजन बता देता हूं, क्योंकि देखिए यहां पे बोला है x square is equal to twenty five, x की वैल्यू क्या होगी, x square is equal to twenty five को फॉलो करेगी, तो एक्स के अंदर आप वैल्यू रखिए, एक्स के अंदर क्या रखेंगे, वैल्यू रखिए। देखिए मैं फाइव रखता हूं तब भी मुझे ट्वेंटी फाइव मिलता है, माइनस फाइव रखता हूं तब भी मुझे ट्वेंटी फाइव मिलता है, तो इसका मतलब आपके पास फाइव और माइनस फाइव दोनों आएंगे। देन उसके बाद बोला है x is an integer integral positive root, आपके पास इंटीजर पॉजिटिव रूट है, इक्वेशन दे रखी है आपके पास यहां पर, क्या दे रखी है, x square minus two x minus fifteen is equal to zero आपके पास दे रखा है। चलिए इसकी इक्वेशन को दो पार्ट में करते हैं और इसका रूट निकालते हैं। रूट निकालें इसके तो आपके पास फिफ्टीन, फिफ्टीन के क्या होंगे, फाइव थ्री यहाँ पर फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, यस फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया। तो मैं यहाँ पे बोलूंगा एक्स स्क्वायर माइनस साइन के साथ यहाँ पे फाइव एक्स प्लस साइन के साथ यहाँ पे three x minus fifteen is equal to zero. यहां से आप क्या करें, कॉमन एक्स को निकालें तो एक्स माइनस फाइव आपके पास आ जाएगा, प्लस का थ्री यहां से निकालें तो एक्स माइनस यहाँ पे क्या होगा, एक्स माइनस फाइव हो जाएगा, क्लियर। और इक्वल टू आपके पास क्या करेंगे, जीरो कर दीजिए। ओके देखिए एक्स की वैल्यू क्या क्या आई है, एक्स की वैल्यू एक तो फाइव आ चुकी है और एक्स की वैल्यू एक क्या आ चुकी है यहाँ पर, माइनस का थ्री आ चुकी है, क्लियर। ये आपके पास आया तो x is equal to five और x is equal to minus three आया। चलिए मैं इसका सेट बनाने जा रहा हूँ, लेकिन सेट बनाने से पहले मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे बोला है पॉजिटिव इंटीग्रल, यस इंटीग्रल आपके पास कैसा लेना है, पॉजिटिव रूट लेना है यहाँ पर। तो चलिए पॉजिटिव रूट ले लेते हैं यहाँ पर, यस पॉजिटिव रूट लेते हैं, तो एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव है। नेगेटिव कौन सा है यहाँ पर, माइनस थ्री है, पॉजिटिव क्या है, प्लस का फाइव है। तो मैं यहाँ पे ई की एक बनाऊंगा, ई का एक यहाँ पर सेट बनाऊंगा जिसके अंदर क्या लूंगा, केवल और केवल फाइव लूंगा, क्योंकि मुझे यहाँ पर क्या बोला गया है, पॉजिटिव के बारे में बोला गया है, यस पॉजिटिव के बारे में यहाँ पे बोला गया, राइट। चलिए अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर इक्वल सेट निकालना है। यहाँ पर देखिए pair of the equal sets बताना है। तो देखिए यहाँ पर क्या आप बोल पाएंगे A is equal to B, नहीं। चलिए बी इक्वल टू सी बोल पाएंगे क्या, नहीं। बी इक्वल टू सी भी नहीं बोल पाएंगे। सी इक्वल टू डी वो भी नहीं बोल पाएंगे, और डी इक्वल टू ई वो भी नहीं बोल पाएंगे।
तो हम यहाँ पर किसको बनाएं यहाँ पे पेयर? तो पेयर देखिए सी और ई में है। पेयर किसमें है? सी और ई में है। C is equal to E बोलेंगे क्योंकि दोनों के अंदर जो एलिमेंट है वो आपके पास क्या है, सेम है। इधर भी फाइव है, इधर भी फाइव है, इस वजह से हम यहाँ पर इसे बोल सकते हैं कि ये दोनों कैसे हैं, यहाँ पर इक्वल सेट हैं। क्लियर समझ में आया यहाँ पर? तो इस तरह से आप बोला जा सकता है। तो आई थिंक आपको ओवरऑल समझ में आ चुका होगा कि equal sets अनइक्वल sets किसे बोलते हैं, आपके पास यहाँ पर finite infinite set किसे बोला जाता है, एंड आपके पास एम्प्टी सेट क्या होता है। क्लियर? तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जहां पे हम सेट से रिलेटेड और भी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए। Till then, good bye.